शास्त्रों में कहा गया है कि सूर्यदेव को जल चढ़ाना सबसे अच्छा काम होता है। इससे आपका भाग्य चमकता है और दुर्भाग्य दूर भाग जाता है। सूर्यदेव एक तपस्वी भगवान कहलाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जो भी भक्त सूर्यदेव को प्रसन्न करने में कामयाब हो जाता है, उसके सभी काम बहुत जल्दी बन जाते हैं और बिना किसी बाधा के बनते हैं। इसका कारण ये है कि सूर्यदेव अपने पसंदीदा भक्तों का भाग्य हमेशा उज्जवल रखते हैं। अगर आप भी बुरी किस्मत से परेशान हैं तो आपको उन्हें प्रसन्न करने की कोशिश जरूर करनी चाहिए। सूर्यदेव को खुश करने का सबसे बढ़िया तरीका है उन्हें जल अर्पित करना। सूर्यदेव को सुबह सुबह जल चढ़ाने से कई सारे फायदे होते हैं। खासकर लोग रविवार के दिन जल जरूर चढ़ाते हैं। दोस्तों, रविवार का दिन भगवान सूर्यदेव का ही माना जाता है, इसलिए रविवार को जल चढ़ाने का महत्व और भी बढ़ जाता है। आप में से कई लोग सूर्यदेव को जल तो चढ़ाते होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा करने से पहले अगर आप शिव मंदिर में एक खास काम कर दें तो आपका लाभ दुगना हो सकता है। ऐसा करके आपको ना सिर्फ अच्छा भाग्य मिलेगा, बल्कि धन और सुख के मामले में भी आपकी किस्मत चमक जाएगी। तो दोस्तों, सूर्यदेव को जल चढ़ाने से पहले आपको शिव मंदिर में क्या काम करना चाहिए, इस जानकारी के लिए वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा, जिससे कि आपको सही और सटीक जानकारी प्राप्त हो सके। दोस्तों, जब भी आप सूर्यदेव को जल चढ़ाने के लिए जाएं तो साथ में एक तांबे का बड़ा पात्र जल भर कर के ले जाएं। अब आपको करना ये है कि सबसे पहले सुबह सूर्य उदय होने के बाद किसी भी शिव मंदिर में जाना चाहिए। यहाँ आप शिव जी के आगे माथा टेकें और उनका आशीर्वाद लें। इसके पश्चात उन्हें कुमकुम और चावल चढ़ाएं। इसमें से कुछ चावल के दाने अपने तांबे के पात्र में भी डाल दें। अर्थात जो आप शिव जी को कुमकुम और चावल चढ़ाएंगे, उसमें से थोड़ा सा कुमकुम और चावल अपने तांबे के पात्र में डाल लेना है। इसके बाद शिवलिंग पर थोड़ा जल चढ़ाएं और बाकी जल सूर्यदेव के लिए बचा करके रखें। मंदिर के बाहर जाकर आप सूर्यदेव को भी उसी तांबे के पात्र से, जिससे आपने शिवलिंग पर जल चढ़ाया है, उसी तांबे के पात्र से जल चढ़ा सकते हैं। शिवलिंग के स्पर्श से आपका जल पवित्र हो जाता है और उसके अंदर की सभी नकारात्मक एनर्जी नष्ट हो जाती है। साथ ही उसमें डाला गया जो अक्षत अर्थात चावल है, इसे पॉजिटिव एनर्जी से भर देता है। ऐसे में आप सूर्यदेव को शत प्रतिशत सकारात्मक ऊर्जा से भरा हुआ जल चढ़ा रहे होते हैं, इसलिए आपको इसका सबसे अधिक लाभ मिलता है।
ये काम करने से आपका दिन भी बढ़िया जाता है। इसके अतिरिक्त लंबे समय में आपका भाग्य प्रबल होता जाता है। धन की कमी भी इससे दूर हो जाती है। वैसे तो आप इसका उपाय रोज ही कर सकते हैं, लेकिन इसे आप अगर रविवार और सोमवार के दिन करें तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। इससे आपका पूरा सप्ताह बहुत ही अच्छा जाता है और आपको शुभ फल मिलते हैं। यही वजह है कि इसे आपको कम से कम हफ्ते में एक बार अर्थात सोमवार या मंगलवार या दोनों ही दिन जरूर करना चाहिए। आप चाहें तो इसमें से किसी एक दिन व्रत भी रख सकते हैं। इससे ईश्वर और भी ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। तो दोस्तों, आप जब भी रविवार और सोमवार को सूर्यदेव को जल चढ़ाएं तो उससे पहले ये उपाय जरूर करें, आपको अवश्य ही लाभ प्राप्त होंगे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि भगवान शिव को जल चढ़ाने का इतना खास महत्व क्यों है? वो इसलिए है क्योंकि भगवान शिव जी का जल से एक खास संबंध है। वो संबंध क्या है और क्यों है, चलिए जानते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि ये जानकारी अधिकतर लोगों तक पहुंच पाए। और हाँ, अगर चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आप जानते हैं कि विष्णु जी जल में निवास करते हैं और जलाभिषेक शिव जी का होता है। दरअसल शिव जी जमे हुए जल वाले स्थान पर रहते हैं। जमे हुए अर्थात बर्फ वाले स्थान पर अर्थात कैलाश पर निवास करते हैं, जहां कैलाश मानसरोवर भी है। इसके अलावा शिवलिंग जो होता है उसके तीन हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा जो नीचे चारों ओर भूमिगत रहता है, दूसरा होता है मध्य भाग में आठों ओर एक समान पीतल बैठक बनी होती है, अंत में शीर्ष भाग जो कि अंडाकार होता है जिसकी हम पूजा करते हैं। इस शिवलिंग की ऊंचाई संपूर्ण मंडल या परिधि की एक तिहाई होती है। ये तीन भाग ब्रह्मा नीचे का भाग है, विष्णु मध्य का भाग और शिवजी शीर्ष का भाग है, उसके प्रतीक होते हैं। शीर्ष पर जल डाला जाता है जो नीचे बैठक से बहते हुए बनाए गए एक मार्ग से निकल जाता है। संपूर्ण ब्रह्मांड उसी तरह है जिस तरह शिवलिंग का रूप है, उसमें जलाधारी और ऊपर से गिरता पानी है। शिव जी का खास माह है श्रावण का माह अर्थात सावन का महीना, जो कि बारिश का महीना होता है। इस पूरे महीने में बारिश होती रहती है। शिव जी के कई ऐसे मंदिर हैं जहां शिवलिंग जल में ही डूबे रहते हैं या शिवलिंग के ऊपर झरने का पानी गिरता रहता है। दोस्तों, अमरनाथ में बर्फ का जो शिवलिंग निर्मित होता है वो एक एक बूंद जल टपकने के कारण निर्मित होता है। शिव जी के मस्तक पर गंगा जी विराजमान रहती है और चंद्र विराजित हैं जो कि जल से ही संबंधित हैं।
समुद्र मंथन के दौरान निकले हलाहल अर्थात कलाकूट नामक विष को पीने के कारण शिवजी के शरीर में गर्मी बढ़ गई थी और उनका मस्तक गर्म हो गया था। मान्यता है कि विष का प्रभाव कम करने के लिए शिवलिंग पर जल चढ़ाया जाता है। दोस्तों, कई मंदिरों में शिवलिंग के ऊपर कलश भी लगा होता है, जिससे लगातार 24 घंटे जल की बूंदें गिरती रहती हैं। इसीलिए जल से ही उनका अभिषेक करने से उत्तम फल प्राप्त होता है। दोस्तों, जब बारिश नहीं होती है तो कई जगहों पर शिवलिंग को जल में डुबो दिया जाता है। ऐसी मान्यता है कि ऐसा करने से बारिश प्रारंभ हो जाती है। शिव पुराण के अनुसार जल ही शिव है और शिव ही जल है। तो दोस्तों, ये है भगवान shiv aur jal का खास संबंध, इसीलिए शिवलिंग पर जल चढ़ाने की मान्यता है। दोस्तों, जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।